दुनिया के 10 सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक। कौन ट्रेन की यात्रा से प्यार नहीं करता है? ऐसे बहुत कम लोग होंगे जो ट्रेन से यात्रा करना पसंद नहीं करते हैं। अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए ट्रेन सबसे सस्ता और आरामदायक परिवहन है। ट्रेन की सवारी एक अद्वितीय यात्रा का अनुभव प्रदान करती है, जो घने जंगल, घास के मैदान, नदी, पहाड़ आदि सहित कई परिदृश्य के बेहतरीन दृश्य प्रस्तुत करती है। लेकिन क्या जानते हैं, दुनिया में कुछ ऐसे रेलवे ट्रैक भी है जो प्राकृतिक सुंदरता के साथ साथ खतरों और रोमांच से भरे हुए हैं, जो वास्तव में खतरनाक हैं और दिल के कमजोर यात्रियों को इन रूटों पर यात्रा करने से बचने की सलाह दी जाती है। इसी बात से अंदाजा लगाया जा सकता है ये रेलवे ट्रैक कितने खतरनाक हो सकते हैं। इसके बावजूद भी बड़ी संख्या में यात्री इन मार्गों पर रोमांचक सफर को एंजॉय करते हैं। तो आइए हम यहां इस वीडियो के माध्यम से दुनिया के सबसे खतरनाक और रोमांचक रेलवे ट्रैक्स के बारे में जानते हैं, जो शानदार दृश्यों के साथ साथ खतरनाक स्ट्रेच प्रदान करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले intresting video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। चेन्नई रामेश्वरम रूट। भारत चेन्नई और रामेश्वरम को जोड़ने वाली चेन्नई रामेश्वरम रूट दुनिया के सबसे खतरनाक और रोमांचक रेलवे ट्रैक्स में से एक है। इस रूट का सबसे खतरनाक हिस्सा हिंद महासागर के ऊपर बनाया गया पंबन ब्रिज है। यह एक 2.3 किमी लंबा पुल है जो 1914 में समुद्र में बनाया गया था। यह पुल उस समय रोमांच और खतरों से भर जाता है जब कभी-कभी समुद्री जल से भर जाता है और समुद्र से आने वाली लहरें क्रॉसिंग में बाधा उत्पन्न करती है, जिससे ट्रेनों को केवल चार मीटर प्रति सेकंड की गति के लिए मजबूर होना पड़ता है। यह ब्रिज भारतीय इंजीनियरिंग की कड़ी मेहनत और रचनात्मकता का प्रतिनिधित्व करता है।
सल्टा पोलवेरिलो ट्रैक, अर्जेंटीना। अर्जेंटीना शहर में सल्टा को चिल्ली पोलवेरिलो से जोड़ने वाला 217 किमी लंबा ट्रेन मार्ग है, जिसे ट्रेन ए लास नब्स के नाम से जाना जाता है। अर्जेंटीना शहर की इस खतरनाक और रोमांच से भरपूर ट्रैक को 1948 में लगभग 27 वर्षों के निर्माण के बाद खोला गया और वर्तमान में इसका उपयोग पर्यटन उद्देश्यों के लिए किया जाता है। बता दें, यह रेलवे ट्रैक में ट्रेन हमेशा समुद्र तल से चार दो सौ की ऊंचाई पर चलती है और अपने मार्ग में ट्रेन 29 पुलों और 21 सुरंगों को पार करती है, जो इस रूट को रोमांच और खतरों से भर देते हैं।
डेविल्स नोज, इक्वाडोर। समुद्र तल से 9000 फीट ऊपर डेविल्स नोज रूट दुनिया की सबसे डरावनी ट्रेन राइड्स में से एक है। नार्जल डियाब्लो का ट्रेन मार्ग लुभावने दृश्य प्रदान करता है क्योंकि train nose of the devil से चलती है। इस पहाड़ से उत्पन्न समस्या को दूर करने के लिए सरकार ने एक जिगजैग रेलवे मार्ग का निर्माण किया जो 12 किमी से कम दूरी में 500 मीटर से अधिक ऊंचाई पर चढ़ता है।
यह ट्रैक दक्षिण अमेरिका में इंजीनियरिंग के करतब के साथ साथ सबसे प्रभावशाली और खतरनाक भी है। माना जाता है इस रूट के निर्माण के लिए 3000 जमैका और 1000 प्यूर्टो रिकान देश में आए। उनमें से लगभग 2000 की मृत्यु हो गई। फिर भी डेविल्स नोज ट्रैक सबसे लोकप्रिय मार्गों में से एक है, जहां हर साल रोमांचक ट्रेन की सवारी करने के लिए पर्यटकों द्वारा दौरा किया जाता है। एसो मियामी रूट, जापान। एसो मियामी रूट जापान में सबसे चुनौतीपूर्ण रेल पटरियों में से एक है, जो माउंट एसो के आसपास की भूमि को पार करता है, जो देश के सबसे सक्रिय ज्वालामुखियों क्षेत्रों में स्थित है। बता दें जो 2016 में कुमामोटो भूकंप के दौरान ट्रैक का एक हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया था और तब से इस मार्ग का उपयोग बहुत कम हो गया है। ज्वालामुखी विस्फोट की अप्रत्याशितता इस रेलवे ट्रैक को विशेष रूप से खतरनाक बनाती है, जिसमें आपको पता नहीं होता है कि अगला विस्फोट कब हो सकता है। इस रूट पर ज्वालामुखियों के लावा से जले हुए जंगल को देखा जा सकता है। व्हाइट पास और Yukon route, Alaska. White Pass और युकोन रूट अलास्का से व्हाइट हॉर्स युकोन बंदरगाह को जोड़ता है। ये वर्तमान में पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र है और लोग इस मार्ग की ट्रेन की सवारी करना पसंद करते हैं। अलास्का का ट्रेन रूट अपने सुंदर परिदृश्यों के साथ साथ पहाड़ों पर अपनी 3000 फुट की चढ़ाई के लिए खतरनाक है। माना जाता है इस ट्रैक को बनाने के लिए बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था और पहले डायनामाइट से विस्फोट करके पहाड़ी को फोड़ा गया था, उसके बाद इस ट्रैक को बनाया गया था। केपटाउन दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका का केप टाउन मार्ग खतरनाक मार्गों के कारण नहीं, बल्कि इस रूट पर होने वाली असामान्य गतिविधियों के कारण चर्चा का केंद्र बना हुआ है, जिसके बारे में सुनकर आप चौंक जाएंगे। वैसे ट्रेनों में चोरी और हमले की वारदातें आम बात है, लेकिन केपटाउन सार्वजनिक परिवहन अपराध की उच्च दर का सामना कर रहा है। केपटाउन की ट्रेन लाइन अक्सर चोरी और हमलों के वारदातों का सामना करती है, जिससे यात्री इस रूट से यात्रा करने में सुरक्षित महसूस नहीं करते हैं और आंकड़ों के अनुसार इस रूट पर दैनिक आधार पर कम से कम 10 में से एक ट्रेन रद्द हो जाती है, जो वाकई गंभीर विषय बना हुआ है। Death railway, Thailand death railway route दुनिया के सबसे खतरनाक रेलवे मार्गों में से एक है। इस रूट पर ट्रेन म्यांमार की सीमाओं से होते हुए पहाड़, घने जंगल के इलाकों से होकर गुजरती है। डेथ रेलवे थाईलैंड का निर्माण द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किया गया था। इस रेलवे रूट के निर्माण में हजारों कैदियों और स्थानीय श्रमिकों के खून पसीना बहाया था। इसके अलावा कई श्रमिकों ने अपनी जान भी गंवा दी थी। इसी वजह से इस मार्ग को डेथ रेलवे कहा जाता है।
उन्नीस सौ छप्पन खोलने के बाद से मूल लाइन का केवल एक खंड चालू है। Kuranda railway Australia. Kuranda railway Australia Queensland में केर्न्स से कुरांडा को जोड़ने वाला एक सुरम्य और भयावह ट्रेन मार्ग है। यह प्रसिद्ध रेलवे केर्न्स से कुरांडा तक की यात्रा पर अपना मार्ग बनाता है। कुरांडा की यात्रा में लगभग दो घंटे लगते हैं, जिसमें ट्रेन पंद्रह सुरंगों और सैंतालीस पुलों से होती हुई खड़ी चट्टानों से होकर गुजरती है। ट्रेनें की गति धीमी हो जाती है। सैंतालीस किमी लंबा यह मार्ग 19वीं शताब्दी के अंत में बनाया गया था, जो खतरों के साथ साथ रोमांच और मनमोहनीय प्राकृतिक सुंदरता से भरा हुआ है, जहां यात्री झरने और हरे भरे जंगलों की प्रशंसा कर सकते हैं। पिलाटस रेलवे दुनिया के सबसे खतरनाक और रोमांचक रेलवे रूट्स में से एक है। इस रूट पर यात्री 7000 फीट की ऊंचाई पर स्टेशन की यात्रा करते हैं। इस रूट पर ट्रेन अल्पनाचस्ताद से पिलाटस कुलम तक जाती है और अल्पाइन घास के मैदानों और पहाड़ों के माध्यम से यात्रा करती है। पिलाट्स रेलवे मार्ग में 30 मिनट की सवारी एक अल्पाइन चोटी की ओर जाती है, जो अपने अद्भुत विस्तारों के लिए जानी जाती है। इस रेलवे ट्रैक की लंबाई लगभग चार पचौड़ पाँच किलोमीटर है, जो विभिन्न रोमांचों से भरी हुई है। इस मार्ग के खतरनाक होने के बावजूद भी बड़ी मात्रा में यात्री इसकी रोमांचक राइड को एंजॉय करते हैं। Georgetown loop rail road Colorado. Georgetown loop rail road railway track दुनिया में सबसे साहसी और खतरनाक पटरियों में से एक है, जिसे रॉकी पर्वत के माध्यम से 19वीं शताब्दी के अंत में बनाया गया था। इस रेलवे ट्रैक का सबसे खतरनाक हिस्सा पहाड़ियों के ऊपर बना एक सस्पेंशन ब्रिज है, जो जमीन से 100 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। इस मार्ग पर भयानक अनुभव तब होता है जब आगे से आने वाली भारी हवाएं ट्रेन को रोकती हैं और संतुलन बनाए रखना मुश्किल बनाती हैं। धन्यवाद। हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।